ओम नमः शिवाय, जय महाकाल। जितनी भी पत्नियां, जितनी भी वाइफ इस वीडियो को देख रही हैं, आपको अपने हस्बैंड, अपने पति के लिए इस उपाय को ज़रूर करना होगा। आपके यहाँ चमत्कार हो जाएगा, खुद करके देख लेना। पूज्य गुरु जी की कथा से सुन के बहुत अच्छे से बताऊंगा। बस एक चुटकी कुमकुम लेना होगा, एक चुटकी हल्दी लेना है और आपके यहाँ जो भी रिश्ते अगर ख़राब हो रहे होंगे ना, वो सुधर ज़रूर जाएंगे। लेकिन उससे पहले आप वीडियो को लाइक कर दीजिए। आवाज़ जो भी लोग पहली बार सुन रहे हैं, चैनल सब्सक्राइब करिएगा, ठीक है। बहुत ही छोटी सी वीडियो है, बहुत ही आसान सा काम है, समझिएगा। स्क्रीन पर आपको कुछ दिख रहा होगा लाल लाल सा, है ना। बहुत लोग सोच रहे होंगे ये सिंदूर है। जी नहीं, ये सिंदूर नहीं, ये है कुमकुम। कुमकुम और सिंदूर में डिफरेंस होता है। तो एक चुटकी, मात्र एक चुटकी कुमकुम लेना, साथ ही साथ इस तरीके से एक चुटकी हल्दी लेना। मैं यहाँ पर जो बताने जा रहा हूँ सुनिएगा। अगर आप हल्दी की गांठ को लेकर के इसको पीस करके एक चुटकी हल्दी लेते हैं, उसका एक अलग महत्व है, ठीक है, समझिएगा ध्यान से। अगर नहीं कर सकते हैं तो भाई एक चुटकी आप पिसा पाउडर बहुत मार्केट में मिल रहा है, ले लेना एक चुटकी, ठीक है। आप समझो, आपको उन दोनों चीज़ों को लेके किसी भी विष्णु भगवान के मंदिर में, किसी भी विष्णु भगवान के मंदिर में, अगर आपके यहाँ ही फोटो मूर्ति प्रतिमा हो तो घर पे भी कर सकते हैं, घर पे नहीं है अगर तो आप किसी भी विष्णु भगवान के मंदिर में जाना जहां पर इनकी फोटो मूर्ति प्रतिमा आपको दिख जाए, ठीक है। वहां पे जाओगे, अब उस एक जो एक चुटकी हल्दी लिया है, एक चुटकी कुमकुम लिया है, समझिएगा इस चीज़ को। आपको ये जो भगवान का राइट पैर दिख रहा है, यही तो है भगवान का राइट पैर, तो राइट पैर पर आपको एक चुटकी हल्दी चढ़ाना होगा, ठीक है। देखो क्रम समझिएगा, वरना सारा खेल उल्टा हो जाएगा, फिर कुछ फायदा नहीं मिलेगा, पाप ऊपर से लगेगा। देखो क्या करना होगा, राइट पैर पर आपको एक चुटकी हल्दी इस कामना से चढ़ानी होगी कि हमारे यहाँ कभी भी लड़ाई झगड़े ना हो, हमारा जो हस्बैंड और वाइफ का रिश्ता है हमेशा पवित्र बना रहे, कभी भी हमारे बीच में लड़ाई ना हो, कभी हमारे बीच में मिसअंडरस्टैंडिंग ना हो, ठीक है। इस तरीके से एक चुटकी हल्दी उनके दाहिने पैर पे, राइट पैर पे चढ़ाना होगा, ठीक है। अब जो आपके हाथ में एक चुटकी कुमकुम है ना, उस एक चुटकी कुमकुम को भगवान विष्णु के जो उल्टा पैर है, जो लेफ्ट पैर है ना, उस लेफ्ट पैर पर एक चुटकी कुमकुम चढ़ाना होगा। साथ ही साथ यही कामना करनी होगी कि हम लोग के बीच में कभी लड़ाइयाँ ना हो, हमेशा हमारा प्रेम पवित्र बना रहे। कुछ इस तरीके से प्यार से कामना करना, ठीक है। तो ये बहुत ही प्यारा सा और बहुत ही आसान सा उपाय था आपके अपने रिश्ते को और मजबूत करने के लिए, और कोई इधर इधर बीच में आपके बीच में लड़ाई भिगाता है ना, तो वो भी खत्म हो जाएगा, ठीक है। तो समझिएगा ध्यान से कि आपको राइट पैर पर हल्दी चढ़ानी होगी और जो लेफ्ट पैर होगा ना, उस पर आपको कुमकुम चढ़ाना होगा, ठीक है। बस इस चीज़ को ध्यान रखिएगा। कोशिश की मैंने अच्छा समझाने की। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कर दें, कुछ पूछना हो नहीं समझ में आए नीचे कॉमेंट में पूछें। आवाज़ जो भी लोग पहली बार सुन रहे हैं चैनल सब्सक्राइब करिएगा। और हाँ, इस उपाय को करने की थोड़ी सी तिथि है, किसी विशेष दिन आपको करना होगा। जैसे मान लेते हैं नवमी तिथि पड़ गई तब कर सकते हैं, एकादशी पड़ गई तब कर सकते हैं, प्रदोष पड़ गया तब कर सकते हैं, शिवरात्रि पड़ गई तब कर सकते हैं। किसी विशेष दिन जब भी कोई पड़े, कोई व्रत त्यौहार आए, इस उपाय को कर सकते हैं, ठीक है। ओम नमः शिवाय, जय महाकाल।